विल्कम टो और चानल मैंने में आपसर और आपको बताऊंगा वाटसाप के एक नियू अपडेट के बारे में जो कि आपके स्टेटस के उपर आपको देखने को मिल जाएगा अभी आप जब भी वाटसाप के उपर अपने स्टेटस को लगाने के लिए जा रहे होंगे तो वह है कि आपका जो वाटसाप का स्टेटस है वो आपके फेजबुक के स्टोरी के उपर लगे या फिर किस तरीके से आप अपने वाटसाप के स्टेटस को फेजबुक के स्टोरी के उपर शेयर कर सकते हैं तो इसके लिए देखो फरस्ट आप आप एक काम करेंगे देखो सबसे status को इस photo को मैं अपने status के उपर लगाने वाला हूँ तो सबसे पहले आपको आपका जो status की privacy है वो आपको आपके contact के उपर set रखनी पड़ेंगी तब भी वो होगा अगर आप किसी particular बंदे के साथ में अगर share करेंगे तब यह option काम नहीं करेगा तो यहाँ पर मैंने उसको select कर लिया अब जस्ट मैं इसको जैसी share करने के लिए अगर जाऊंगा तो यह send होगा और send होने के बाद अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर facebook का icon बना हुआ रहा है और नीचे लिगा हुआ है share to your facebook story और आपको अगर अपने facebook के story के उपर इसको अगर share करना है तो उसके लिए आपको setup करना होगा तो आज के studio के नमें आपको यह भी बताऊंगा कि आप इसको setup किस तरीके से कर सकते हैं otherwise अगर आपने इसको setup नहीं किया है और आप अगर चाहते हैं कि भी आपका जो WhatsApp का status है वो आपके facebook के story के उपर बिल्कुल भी शेयर ना हो तो आपको कुछ भी करने की जूरत नहीं है जस्ट आपको ऐसे ही छोड़ देना है आपका जो वाटसाप का status है वो आपके facebook के story के उपर डिरेक्ली नहीं लगेगा तो अभी देखो सबसे पहले अगर आप यहाप पर share बटन के उपर अगर क्लिक करते हैं तो आपको share के option आ जाते हैं जहाँ पर आप अपने facebook आइकन के उपर भी डिरेक्ली क्लिक कर सकते हैं यहाप पर क्लिक करने के बाद यह आपको बताएगा share your status to facebook story यहाँ पर तीन option दिये गए है एक है easily share your status on facebook without leaving whatsapp तो आपको whatsapp को छोड़े बिना अपने status को facebook story के उपर आप आराम से लगा सकते हैं आपको whatsapp के बाहर जाने की status को अपने facebook के story के उपर लगा सकते हैं second यहाँ पर आपको जो option दिया गया है वो है control which status updates are always shared sharing is off by default तो देको आपकी जो sharing है वो तो वैसे by default off रहेंगी बट आप यह खुद decide कर सकते हैं कि आपका कौन सा status facebook के story के उपर जाए तो यह काफे बड़ीया option है हमारी privacy हमारे खुद क कर सकते हैं third और last option यहाँ पर यह दिया गया है your status will be shared to your facebook story audience change your audience on facebook anytime तो आप अपनी facebook के audience को anytime change कर सकते हैं इसमें आपको कोई भी बंदिश नहीं है बट आप कभी भी अपने whatsapp के status को अपने facebook के story के उपर share कर सकते हैं अब इसको start करने के लिए just आपको get started के उपर click करना है then यह यहाँ पर अब आपको बुलेगा कि यही आपका facebook का account है जहाँ पर आपको अपने whatsapp के status को share करना है अपने facebook के story के उपर तो आप agree कर सकते हैं या फिर नीचे आपको have a different वाला option देखने को मिल जाएगा आपको just इसके उपर click कर देना है उसके बाद यहाँ पर अब आपको अ account पहले दिखाता था just मैं agree अगर करूँगा तो directly यह confirm करेगा मेरे facebook को और आप देख सकते हैं कि share your status to your facebook story status will be shared to your facebook stories audience तो आपके facebook story audience के साथ में share हो जाएगा अब आप इसको always share कर सकते हैं या फिर नोटना हो कर सकते हैं तो अभी के लिए मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने public वाला यहाँ पर अपना status लगाया है hope करता हूँ कि आपको whatsapp status facebook story के उपर कैसे share करना है इसके बारे में और whatsapp status के उपर जो आपको facebook icon देखने को मिल रहा है इसके बारे में complete detail पता चल चुकी होगी अब इससे related अगर आपके मन में कोई भी सवाल है अगर आपके मन में कोई जरूर कर देना वीडियो कैसा लगा लाइक करके अपने दोसका साथ में share करना अगर आप चैनल के उपर नहीं आए हो तो subscribe करके bell notification को दोसे on कर देना ताकि feature में भी आपको इसी तरीकी की interesting and amazing videos मिलती रहे तब तक के लिए thanks for watching bye bye